या कुन्देन्दु तुषार हार धवला, या शुभ्रवस्त्रांवृता, या वीणावरदण्डमण्डितकरा, या श्वेतपद्मासना, या ब्रह्माच्युतशंकर प्रभृतिभिः देवैः सदा वन्दिता, सा मां पातु सरस्वती भगवती निशेष जाड्यापहा। हे नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rishabh Gautam, the law of attraction coach and motivational speaker. मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि भैया law of attraction फेल क्यों हो जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ये शंका, ये संशय होगा कि हमने बहुत सारी टेक्निक्स को इस्तेमाल किया है, बहुत सारे गुरुओं को फॉलो किया है, किंतु हमारे लिए law of attraction ने कभी काम नहीं किया, या फिर काम करते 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 बंद हो गया। कहते हैं गाड़ी स्टार्ट हो गई, धीरे धीरे बंद हो गया। तो चलिए आज इसी टॉपिक की चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत खास होगा, तो विनती इतनी है शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, सारे प्रश्नों के समाधान, सॉल्यूशन, आंसर आपको मिल जाएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप में से बहुत लोग law of attraction इस्तेमाल कर रहे होंगे बहुत सारी अलग अलग चीज़ों को आकर्षित करने के लिए। जैसे कि हो सकता है प्यार है, हो सकता है गाड़ी है, पैसा है, जो भौतिक चीज़ें हैं दोस्तों, जो भौतिक सुख है, यानी materialistic things you are trying to attract into your life, that is really very easy. वो बहुत आसान है क्योंकि वो कभी रेजिस्ट नहीं करती आपकी तरफ अट्रैक्ट होने में। आप पैसा चाहोगे, गाड़ी चाहोगे या फिर बंगला चाहोगे, all you need to do is stay positive and then take actions. अगर मैं समझ लीजिए ज़्यादा पैसे कमाना चाहता हूँ तो जहाँ पे मैं दिन में छः घंटे काम कर रहा हूँ, मैं शायद एक घंटा ज़्यादा काम करूँगा। तो ये मेरा काम करना इंस्पायर कहाँ से होगा कि जब मैं law of attraction इस्तेमाल कर रहा हूँ और मेरा सबकॉन्शियस माइंड इस इंफॉर्मेशन से इन्फ्लुएंस्ड है कि मुझे ज़्यादा पैसे कमाने हैं, और वो चीज़ इवेंचुअली आपकी लाइफ में अट्रैक्ट होकर आ जाएगी। बहुत सिंपल फंडा है। गड़बड़ी सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, सबसे ज़्यादा लोग निराश कहाँ पे होते हैं, जहाँ पे वो मेरे जैसा, आपके जैसा एक सजीव इंसान, व्यक्ति जो जीवित है, उसे आकर्षित करने की कोशिश करते हैं, प्रयास करते हैं। वहाँ पे सबसे ज़्यादा निष्फल निष्फलता या कह लीजिए कि अभी तक हमें पता नहीं चला कि हम कैसे law of attraction इस्तेमाल करें कि वो व्यक्ति हमारी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट हो जाए। तो निष्फलता तो हम नहीं कहेंगे, बस ये कहेंगे कि हम हाँ अभी तक मंजिल पे नहीं पहुंचे, अटक चुके हैं बीच में। तो ये अटकी हुई गाड़ी को वापस ट्रैक पे कैसे लाया जाए और वो इंसान को, प्यार को आपकी ज़िंदगी में आकर्षित कैसे किया जाए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले समझिए कि अगर आप Law of Attraction इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको कुछ कुछ चीज़ें, बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है। सबसे बेसिक चीज़ क्या है Law of Attraction की? सबसे बेसिक चीज़ है कि Law of Attraction कोई काला जादू नहीं है। क्यों नहीं है? आप बहुत देखो, सबसे पहली चीज़ कि इंडिया में बहुत सारे लोग अपरिचित हैं Law of Attraction से। सो Law of Attraction का जिक्र सुनते ही वो बहुत सारे अलग-अलग ग्रंथियां उनके दिमाग में चलने लगती है कि Law of Attraction is like black magic, Law of Attraction is like कि अलादीन के चिराग से निकला हुआ जिन का फटाक से प्रकट होकर तुरंत ही आपको दे देगा। अगर ऐसा होता भैया तो अभी मैं आंख बंद करके कुछ भी सोचूं तो आपको नहीं लगता ये इस कमरे में वो चीज़ आ जाएगी। अब इस एग्जाम्पल के बाद बहुत सारे बुद्धिजीवी ये भी कहेंगे तो हाँ, क्या Law of Attraction, क्या ये काम करता है। कितने सारे दोस्त लोग हैं दुनिया में, इतने सारे लोग हैं जिन्होंने उनकी सक्सेस स्टोरियां बताई हैं। अब अगर ये Law of Attraction उनके लिए काम करता है, आपके लिए नहीं करता, तो बहुत ही सीधा, बहुत ही सरल जवाब है कि उन लोगों ने पर्टिकुलरली एक तरीका इस्तेमाल किया है, एक सिस्टम से काम किया है और आप, आपकी जर्नी में उस चीज़ की कमी है, इसलिए आपके लिए Law of Attraction ने काम नहीं किया। तो बेसिक चीज़ Law of Attraction का साइंस समझिए। आप जब भी रात को सोते हो तो Law of Attraction की बहुत सारी टेक्निक आप इस्तेमाल करते हो रात, लाइक सोने से पहले या फिर सुबह उठने के बाद। तो समझ लीजिए हम यहाँ पे रात की टेक्निक का जिक्र करेंगे, विजुअलाइजेशन, जो Law of Attraction की सबसे कॉमन और सबसे आसान टेक्निक है। आप अगर कोई भी चीज़ रात को विजुलाइज करते हुए सोते हो तो पूरी रात वो इंफॉर्मेशन, वो पिक्चर, वो मूवी आपके दिमाग में चलती है। सुबह उठ के आपको वो अपॉर्चुनिटीज दिखाई देने लगती हैं जो पहले भी थी। मैं ये नहीं कहूँगा कि वो कहीं से आ जाती हैं, वो पहले भी थी, लेकिन हमने कभी उन चीज़ों पे गौर नहीं किया। और जैसे आप गौर करने लगोगे, आप खुद ब खुद एक्शंस लोगे, आपके एक्शंस इंस्पायर्ड होंगे, ऑलराइट। और इस प्रकार से Law of Attraction आपके लिए काम करेगा। तो Law of Attraction आपको सिखाता है पॉजिटिव रही है। क्या पॉजिटिव? Law of Attraction कोई जादू या कोई मैजिक नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगा के समझिए। दूसरी चीज, अब Law of Attraction क्या है ये हमने समझ लिया। उसके बाद समझना जरूरी है कि हमारे अंदर क्या क्वालिटीज होनी चाहिए Law of Attraction इस्तेमाल करने की। यस, आपको एलिजिबल होना पड़ेगा। सबसे पहली क्वालिटी है पेशेंस। धीरज दोस्त आपके अंदर होना चाहिए। क्यों? अगर आप किसी भी चीज़ के लिए आपका धीरज खोते हो तो उस चीज़ के भाव बढ़ जाते हैं। एग्जाम्पल, लॉकडाउन में बहुत सारी दुकानें बंद हो गई थी, तो जो सिगरेट, पान और ये वगैरह वगैरह चीज़ें होती हैं उसके भाव बढ़ गए थे, सब लोगों ने महसूस किया था। यानी जब आप किसी चीज़ के लिए धीरज खोते हो तो उस चीज़ के भाव खुद ब खुद बढ़ जाते हैं। ऑलराइट, तो बहुत सिंपल है, धीरज रखना है, मेंटेन करके रखना है। मैं फटाफट से इसलिए बता रहा हूं दोस्तों क्योंकि ये चीज़ें मैं ऑलरेडी वीडियोस में जिक्र कर चुका हूं।
मेन चीज़ अभी आना बाकी है, लेकिन ये पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझना ज़रूरी है। तो पहली चीज़, धीरज रखिए। दूसरी चीज़, गिव अप नहीं करना है। वक्त लगेगा आने में, ऐसा नहीं है कि नहीं लगेगा, लेकिन वो वक्त वर्थ इट होगा जब एंड में रिजल्ट आपको मिल जाएगा। सो पेशेंस रख के गिव अप कभी नहीं करना है। तीसरी चीज़, इमोशंस पे खास फोकस लगाना है कि आपको कौन से इमोशंस महसूस करने हैं। दो प्रकार के इमोशन है, फटाफट से एक बार रिकैप कर लेते हैं। पॉजिटिव इमोशन, नेगेटिव इमोशन। किसी को लेकर मुझे गुस्सा आ रहा है, किसी को लेकर मुझे जलन हो रही है, किसी के लिए मेरे अंदर से द्वेष निकल रहा है, तो ये हो गए मेरे नेगेटिव इमोशंस। एग्जाम्पल कि मैं जिस पर्सन को अट्रैक्ट करना चाहता हूं वो किसी और के साथ है और ये चीज़ से मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, सो ये नेगेटिव इमोशंस। पॉजिटिव इमोशंस यानी कि किसी की केयर करना, कृतज्ञता व्यक्त करना, प्यार महसूस करना, ये है positive emotions. So always focus on positive emotions. Example, अगर किसी कपल को देख के मुझे कृतज्ञता महसूस हो रही है, मुझे अंदर से खुशी महसूस हो रही है कि मैं भी मेरे स्पेशल पर्सन के साथ ऐसे वॉक पे जाऊंगा, आप सही रास्ते पे हो। अगर उस कपल को देख के आप दुखी हो जा रहे हो, नेगेटिव इमोशंस महसूस कर रहे हो, डिप्रेस होना, सैड होना, तो भैया ट्रैक गलत है, गाड़ी रुक जाएगी। तो फटाफट से स्विच कर लेते हैं। अब बात आती है कि ये सारी चीज़ों को करना कैसे चाहिए। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, अगर आप Law of Attraction अभी अभी शुरू कर रहे हो यूज़ करना, तो ये आपको जवाब दे देगा कि क्यों Law of Attraction आपके लिए काम नहीं करेगा। आप क्या करते हो, किसी एक मेंटर को पकड़ते हो, लेट से Rishabh Gautam. तो आप Rishabh Gautam के वीडियो देखने के बाद अगर शुरुआत में थोड़ा बहुत रिजल्ट अच्छा मिलता है तो आप आगे देखते हो, रिजल्ट मिलना बंद हो जाता है तो आप सीधे मेंटोर को स्विच कर लेते हो, किसी और मेंटोर के पास चले जाते हो। मेरी शिकायत ये नहीं है कि आप मेरे ही वीडियो देखो, नहीं, आप जिस किसी को भी फॉलो कर रहे हो उन्हें फॉलो करो, लेकिन सच्ची निष्ठा के साथ फॉलो करो, श्रद्धा के साथ फॉलो करो। क्यों? गुरु गोविंद दोनों खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो दिखाए। यानी कि जिसको भी आपने गुरु माना है उस गुरु पे विश्वास रख के इस जर्नी को आगे फॉलो करो, पहला स्टेप। दूसरा स्टेप, जब आप Law of Attraction इस्तेमाल कर रहे हो शुरुआत में, तो बहुत सारी चीज़ें कंसिडर करनी होंगी कि ऐसा नहीं है कि एक ही घंटा मैंने Law of Attraction इस्तेमाल कर लिया तो Law of Attraction काम करेगा। Law of Attraction उस एक घंटे को काम करवाने के लिए बाकी के तेईस घंटे डिजाइन करने होंगे आपको कि वो तेईस घंटे आपका रूटीन क्या है, आपके रिचुअल्स क्या हैं दिन के, कि आप क्या करते हो, तो जाके वो एक घंटा आपके लिए काम करेगा। तीसरी चीज़, आप अगर Law of Attraction की कोई भी बेसिक टेक्निक से शुरुआत करते हो, लेट से आपने मेरी कोई वीडियो देखी, वहां से कोई टेक्निक आपने उठाई कि अब मैं इस टेक्निक का प्रयोग करूंगा, उपयोग करना शुरू करूंगा, तो सबसे पहली मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बिलीफ। बिलीव नहीं होगा तब तक कोई भी चीज़ अचीव नहीं हो पाएगी। तो बिलीव रख के उस चीज़ को आगे करना है। चलो अब ये मान लिया कि हमने बिलीव किया, लेकिन सर फिर भी नहीं काम कर रहा तो, तो दोस्तों गड़बड़ हो रही है आपकी वाइब्रेशंस में। आपकी वाइब्रेशंस यूनिवर्स के साथ अलाइन नहीं है। यूनिवर्स के साथ आप अलाइन कैसे कर सकते हो? मैंने ऑलरेडी वीडियोस बहुत सारी बनाई हैं कि आप आपका एक रूटीन सेट कर सकते हो कि आप पूरा दिन कैसे निकालते हो, उसके बाद आपकी वाइब्रेशंस खुद ब खुद अलाइन हो जाएंगी। आप आध्यात्मिक थोड़े बनिए, पूजा पाठ कीजिए। पूजा पाठ मतलब ये नहीं कि मंदिर में जाके हाँ, इसे पूजा पाठ नहीं कहते। पूजा पाठ मतलब कोई भी एक जगह दिन की जहां पे आप जाके बैठ पाओ, खुद से बात कर पाओ, खुद के अंदर झांक पाओ, खुद के भीतर देख पाओ, प्रकृति को महसूस कर पाओ, इसे कह, इसे कहते हैं आध्यात्मिक होना। ये चीज़ करनी है। इन चीज़ों के बाद देखिए law of attraction आपके लिए कैसे काम नहीं करता। अपार्ट फ्रॉम दैट दोस्तों, जो मेरे कोर्सेज हैं जहाँ पे मैं law of attraction के बारे में टीचिंग देता हूँ, सिखाता हूँ, स्टूडेंट से बात करता हूँ, वहाँ पे ये सारी चीज़ें मैं कवर करके रखता हूँ ताकि end of the day result मेरे स्टूडेंट को मिलना चाहिए। तो जो लोग सक्षम हैं कि law of attraction के लिए काम नहीं कर रहा, उन्हें क्या करना चाहिए, तो आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर नीचे दिए हुए हैं। अगर आप सक्षम नहीं हैं तो भी कोई आपत्ति नहीं है। ऐसे भी एन नंबर ऑफ स्टूडेंट है जिन्होंने सिर्फ हमारे चैलेंजेस, हमारी वीडियोस देख के सक्सेस हासिल की है। तो आप free of cost law of attraction coaching वहां से ले सकते हैं। वो भी नहीं करना, बहुत आलस आ रही है, एप्लीकेशन का ज़माना है, तो आपके लिए मैंने एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाया, आप जाके गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और ज़िंदगी बेहतर नहीं खूबसूरत बना सकते हो। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे गहन और कह लीजिए सबसे खुफिया चीज़ जो आपको और आपकी सक्सेस को आने से रोक रही है, वो चीज़ क्या है पता है? एक्शन लेना। एक्शन लेना आपको रोक रहा है। अगर आपको लग रहा है कि मैंने सब कुछ कर लिया, मुझे क्लैरिटी नहीं है कि मैं कैसे यूज़ करूं, आप सक्षम हो तो आप पहले दस बार संशय करोगे कि मैं ज्वाइन करूं या ना करूं। दोस्तों यही चीज़ आपको रोक रही है। सारी कंफ्यूजन इस आपके डिसीजन के ऊपर है कि आप क्या करने वाले हो इस मोमेंट में, इस वीडियो को देख के आप क्या करने वाले हो। मैं चाहता हूं ये वीडियो को देखते खत्म करते ही जो लोग सक्षम नहीं हैं, जो भी परेशानी से पीड़ित है, मेरी चैनल पे साढ़े तीन सौ से ज्यादा वीडियोस हैं, साढ़े तीन सौ दोस्तों, दो साल कम पड़ जाएंगे लेकिन वीडियोस खत्म नहीं होंगी। जाके वीडियो देखिए, फॉलो कीजिए टेक्निक, देखिए सक्सेस कैसे नहीं मिलती आपको। जो लोग सक्षम हैं अभी फोन उठाइए, हेल्पलाइन पे कांटेक्ट कीजिए, देखिए सक्सेस मिलती है कि नहीं मिलती है। सो, आपके जो एक्शंस हैं वहीं पे सारी चीज़ें अटक रही हैं। दोस्तों मैं दरवाजे के इस तरफ खड़ा हूं, बस आपको दरवाज़ा खोलना है। अब डिपेंड ये आप पे करता है कि आप ये करते हो या नहीं करते हो। एक बार करके देखिए, फिर ये सर्च करना भूल जाओगे कि why law of attraction does not work for me. तो बस यहीं पे मैं मेरी बात को और इस वीडियो को समाप्त करते हुए सभी श्रोतागणों से हाथ जोड़ के दिल की गहराइयों से इजाजत चाहूंगा, अनुमति चाहूंगा और धन्यवाद करूंगा इस वीडियो को देखने के लिए। आप सबसे मुलाकात होगी मेरी अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड जय श्री कृष्ण।